नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel BullBear Market में। दोस्तों yes bank में आपके लिए जो टारगेट दिया था 14 से 15 रुपए के लेवल्स का, वो यहां पर आपको 14 रुपए के लेवल का फर्स्ट टारगेट हमारा कंप्लीट होता हुआ आपको नजर आ गया है। yes bank के अंदर बहुत एक अच्छी तेजी बनी हुई है, जिस तेजी का बहुत सारे लोग लंबे समय से इंतजार भी करते रहते हैं, क्योंकि अगर लास्ट सिक्स मंथ का चार्ट देखें तो आपको कई सारे ऐसे अप एंड डाउन देखने को मिलेंगे और अभी भी सिक्स मंथ के अंदर स्टॉक एक परसेंट का लॉस आपके लिए यहाँ पर देता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अभी लास्ट के फाइव डेज में स्टॉक में बहुत अच्छी तेजी देखी गई है और एक मंथ के चार्ट में भी आप देखेंगे कुछ अप एंड डाउन के साथ में स्टॉक चलता हुआ हमें नजर आ रहा है। यहाँ पर अगर बात करें तो yes bank के पास देखिए डिश टीवी के अंदर भी आज आपको एक अच्छी तेजी देखने को मिलेगी और आपके पास कई ऐसी चीज़ें भी हैं जो आपको yes bank के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए yes bank को ज़्यादातर अभी सभी के सभी लोग एक पेनी स्टॉक की तरह ट्रेड कर रहे हैं और करना भी चाहिए। yes bank के पास कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसका इन्हें फ़ायदा भी मिलता है और बहुत सारा नुकसान भी है। देखिए ऑनलाइन अगर आप देखें तो जितना भी ज़्यादा बिजनेस है उसमें से 50% बिजनेस yes bank के पास है, लेकिन फिर भी yes bank बड़ा मुनाफा नहीं बना पा रहा है, लेकिन आने वाले समय में ये बड़ा मुनाफा भी बनाते हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर कुछ ऑपरेटर्स के द्वारा भी मोटा पैसा बना लिया जाता है। स्टॉक में ऐसी तेजियाँ आपको देखने को मिल जाती हैं और उसके बाद स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग भी आते हुए नजर आ जाती है। बहुत सारे रिटेल निवेशक वापस से अट्रैक्ट हो जाते हैं और तेरह चौदह रुपये पर वापस से खरीदारी स्टॉक में कर लेते हैं। लेकिन आपको एक ही चीज़ बताई गई, yes bank के अंदर अगर आपने खरीदारी कर रखी है, आपके पास शेयर है, तो बस एक ताला लीजिए और तिजोरी में डालिए और उसकी चाबी ना फेंक के भूल जाइए कि कहाँ पर है yes bank के जो शेयर रखे हैं वो कैसे हैं, कितने हैं, क्या लॉस है, क्या प्रॉफिट है। आप इसको एक से दो साल के बाद अगर वॉच करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ से प्रॉफिट देखने को मिलेगा। आप अगर देखेंगे तो अब आपको yes bank के एडवर्टाइजमेंट भी बहुत सारे देखने को मिल जाएंगे। yes bank का मैटर भी धीरे-धीरे सुधरता जा रहा है और बैड बैंक बनाने की बात जो चल रही है, अगर वो उसके बाद आप देखेंगे तो yes bank का जो फाइनेंशियल आप रिजल्ट देखते हैं, जब उनकी स्टेटमेंट आती है तो बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। तो जब बैड लोन्स इनके ऊपर से हट जाएंगे तो उन सब चीज़ों का असर इनके प्रॉफिट में, इनके पोर्टफोलियो में और सभी चीज़ों पर पड़ने वाले हैं। मतलब कि yes bank एक अच्छी कंडीशन में आपको दिखाई देने वाला है। स्टॉक के अंदर जो तेजियां चलती हैं इनके पीछे सिर्फ आप ना भाग करके कंपनी को पहचाने सही से, उसके बिजनेस को पहचाने, आगे फ्यूचर की तरफ आपको देखना चाहिए, तब आप जाकर के एक अच्छा और बेहतरीन डिसीजन ले पाएंगे। लगातार आपके लिए ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी, कभी बहुत अच्छी आती रहेंगी न्यूज़, कभी बहुत बेकार न्यूज़ भी आएंगी और स्टॉक में गिरावट भी देखने को मिल जाएगी, लेकिन आप संभल करके चल सकते हैं। फिलहाल हमारा जो टारगेट है yes bank में वो पंद्रह से सोलह रुपये का ही टारगेट है, इससे ऊपर का टारगेट हम लेकर के नहीं चल रहे हैं।
YES Bank के अंदर, और ऐसा ही आपको देखने को भी मिल जाएगा। फिलहाल दोस्तों आपके लिए अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना भी नहीं भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा।